दोस्तो अगर आपका MSIAT का एक्जाम है और आप सोच रहे कि यार MSIAT के आने वाले एक्जाम में कौन से अबजिटियों आएंगे तो चलिए इस सवाल का जवाब देने के लिए मैं आया हूँ Complete Technology Channel पे लेके आया हूँ आपके लिए MSIAT theory के 50 regular पूछे जाने वाले सवाल और उसके जवाब भी है साथ में दोस्तों तो अगर आपके MSIAT के एक्जाम है तो ज़रूर ये वीडियो आप पूरा देखेंगे अमीदे आपसे चलिए शुक्रते हैं मैं सतीश Complete Technology Channel में आप सबका स्रागत करता हूँ लेट्स बेगेड़ वीडियो में आगे बढ़ने से फिले मैं आपको बताओ दोस्तों आप अगर नए हो मेरे चानल पे तो आपको करना होगा सब्सक्राइब और सब्सक्राइब क्यों जो बेल आइकान दे उस पर भी क्लिक कीजिए ताकि मेरे ओड़ी की नूटिफिक्शन आपको टाइम पर मिले लिए तो MSAT theory में 50 regular पूछे जाने वाले सवालों मैं सबसे पहला सवाल यहां पर मैं पिक कर रहा हूँ जो कि आपके स्क्रीन पे दिखाए दे रहा है Multitasking is the ability of operating system to run more than one application at a time इसका meaning होता है एक साथ अपने computer पे एक से ज़्यादा application रन करना यह एक operating system की ability रहती है इसे हम multitasking बोलते है यह true है या false है? true है, absolutely true है क्योंकि हम जब एक साथ एक ही computer पे या laptop पे एक साथ बहुत सारे program रन करते है जैसे कि हम Microsoft Word में लेटर टाइप कर रहे हैं साथ में music भी सुन रहे है ऐसे सारी चीज़े एक साथ करते हैं उसे हम multitasking बोलते है आजकल mobile में भी यह सारी चीज़े होते है अब बढ़ते हैं दूसरे question क्यों हो दूसरा question यह है The dash performs simple math for the CPU CPU के लिए simple math कौन सा unit perform करता है इन तीनों unit में से इसका answer है L unit L means arithmetic and logic unit CU means control unit and ME means memory unit अब arithmetic and logic unit का है काम है कि mathematical activities computer में वो करे CPU के अंदर यह units रहते हैं और वो mathematical activities करते हैं तो इसके लिए इसका L.U. answer है दोस्तों यह याद रखना बहुत simple है L.U. arithmetic and logic unit और आपको वोई question पूचा है कि math activity CPU में कौन perform करता है CPU ने हमारा computer का processor दोस्तों तो उसका answer L.U. है simple है अब बढ़ते हैं next question के और अगला question है In order to store the files in hard drive the hard drive uses track, sector and cylinder Is it true or false? data store करते हो hard drive के अंदर तो hard drive track, sector and cylinder use करके data store करता है यह सही है या गलत है? सही है बिल्कुल सही है क्योंकि hard disk के उपर track and sector में data store होता है hard disk के उपर track and sector कैसे रहते हैं यहाँ पर आपको image में दिखाए दे रहा है इसमें data load होता है जो कि invisible मतलब हमें नहीं दिखाए देता है आखों से अगर आप hard disk का platter देखेंगे तो उसके उपर आपको कुछ समझ नहीं आएगा but hard disk के अंदर जो circular platter रहता है उसके उपर track and sector invisible रहते हैं और cylinder भी रहते हैं और उसमें data store होता है that's it next question laser printer has dash types अभी laser printer इसमें से कौन से है personal and share है thermal and personal है active matrix है passive matrix है या inkjet and high definition है तो इसका answer है inkjet and high definition ये है laser printer के types दोस्तों तो याद रखना है laser printer यानि कि जो laser technology के साथ print करता है उसे हम laser printer कहते हैं और ये inkjet and high definition वाले laser printer ही होते हैं उसके types आपको समझ में है बस और क्या चाहिए answer तो मिल गया और समझ में भी आए क्योंकि answer रटा नहीं मारना है समझ लेना है ये हमेशा मेरा कहना है next question की तरफ बढ़ते हैं next question ये है ASCA and ABCDIC and Unicode are binary coding schemes मतलब ये ASCA जो होता है American Standard Code of Information Interchange फिलाल आपको full form के ज़रूद नहीं इसका लेकिन ASCA, ABCDIC and Unicode ये तीनों भी binary language है या binary code है के नहीं है yes exactly ये true है binary coding यानि की computer अपनी जो binary coding यानि computer की language दोस्तों जो आपको नहीं computer को समझ में आती zeros and one form में रहती है तो इसका answer बिलकुल सही है इसे true करना है binary language याद रखना है computer की coding रहती और जो हमारी language रहती communication की होता हम English यूज करते है मतलब computer के अंदर हम लोग English में टाइप करते है तो ये computer English समझ लेता है लेकिन computer का CPU दर असल English नहीं समझता है इसके लिए उसे binary language रहती है जो zeros and one में रहती है यहाँ पर उसका examples यहाँ पर दिये है ASCII, EBC, DIC and Unicode ये answer true है अगले question की तरफ बढ़ते है So next question is A CD-RW disc stands for dash dash So CD-RW stands for what? CD-Rewritable, CD-Recordable, CD-ROM और CD-Rotate इसका जवाब है CD-Rewritable RW, Read and Write मतलब CD, Read भी होगा, Write भी होगा, Rewrite होगा जिसमें data erase करके दुबारा डाल सकते है उसको CD-Rewritable बोलते है Recordable मतलब एक ही बार record होगा ROM मतलब Read होगा only और rotate तो होता ही नहीं बस उन्होंने ऐसा दे दिया है तो CD-Rewritable इसका answer है CD-RW, Read and Write और दोनों भी होता है जिसमें CD का पुराणा data erase करके नया data हम डाल सकते है उसको Rewritable बोलते है Next question Company A, Selling the goods to Company B Using internet, what types of e-commerce they are doing? This question में आपको पूछा गया है कि Company A ने Company B को goods बेचा है internet का use करके तो वो लोग कौन सा e-commerce का type योज़ कर रहे है तो e-commerce के type नीचे दिये है एक रहता है customer to customer, C to C दूसरा है B to C याने business to customer और तीसरा है B to B याने business to business तो अभी यहाँ पे देखिए Company A और Company B दोनों भी business है तो business to business simple है अगर कोई customer रहता तो वहाँ पे हम business to customer आता मतलब कोई businessman, customer Company A selling to the customer B ऐसा रहता तो यहाँ पे आता business to customer simple है तो दोनों जगह पे business है Company A है, Company B है तो business to business यह e-commerce activity हम यहाँ पे use कर रहे इसका answer यह है दोस्तों समझ मैं होगा आपका answer clear? next question की तरफ बढ़ते system board is also known as main board और mother board true or false yes, true है system board को हम mother board बोलते है main board बोलते है जैसे की आपके computer में यह mother board रहता है और computer में mother board इसे mother board क्यों बोलते है यह simple word है क्योंकि यह सभी devices को coordinate करता है जैसे अपने घर में अपनी ममी अपनी सारे relations को coordinate करती है वैसे इसका नाम है mother board तो यह सारे devices को coordinate करते है उसका दूसरा नम system board है और हम उसे main board भी बोलते है यह याद रखना बहुत ज़रूरी है next question की तरफ बोलते है after domain name follow the dot is called domain name के बाद जो चीज़ आती है वो क्या होती है top level domain होता है जैसे .com top level domain Google यह domain name हो गया उसके बाद dot के बाद क्या आ रहा है .com आ रहा है तो वो top level domain let's move to the next question अगला सवाल यह है graphical user interface is not available in windows operating system how is that possible graphical user in windows में नहीं है कैसा कैसा हो सकता है नहीं तो यह presentation आपको देखने नहीं मिलेगा अभी आप computer पे अगर बैटे हो तो computer पे आपको पुरा graphics से मिलता है देखने के लिए और वो windows में ही use कर रहे हैं हम लोग तो यह बिल्कुल false है याद रखना है यहाँ यहाँ पे कि graphical user interface windows में है यह है तबी तो windows की अपनी पेचान है नहीं तो DOS जो रहता था इसके पहले disk operating system उसमें graphics नहीं था अगर कोई question ऐसा आ गया graphical user interface is not available in DOS operating system तो यह correct हो जाएगा true हो जाएगा फिलाल यह false है आगे बढ़ेंगे next question यह है personal digital assistants are the most widely used handled computer यानि कि आप जो mobiles use करते हैं वो सब most widely used handled computers ही होते हैं तो इसे हम PDA भी बोलते है personal digital assistant handheld computer मतलब आप हाथ से उसे use करते हैं mobile and all तो यह जवाब यहाँ पर true रहेगा next question की और बरेंगे process of copying information to your computer from a specially configured FTP server is called as तो आपको यहाँ पर पूछा गया है कि आपके computer में information copy करना FTP server से यानि डाउनलोड करना कोई server से अगर information आप ले रहे हो तो उसे हम डाउनलोडिंग बोलते है simple answer तो डाउनलोडिंग इसे याद रखना है next question की तरफ बढ़ते GUI means graphical user interface GUI का full form क्या होता है graphical user interface याद रखना है GUI graphical user interface that's it next question dashboards are a special type of serial port of connecting musical instrument like an electronic keyboard to a sound card so ऐसा कौन सा पोड है जो कि हम जिसके जरी electronic keyboard हम connect कर सकते है sound card को और एक musical instrument connect करने के लिए इसे यूज किया जाता है उसका नाम है MIDI यानि कि Musical Instrument Digital Interface इस पोड के जरी है हम electronic keyboard यानि कि musical instrument connect कर सकते है ये simple चीज याद रखनी है यहाँ पर और next question की तरफ बढ़ते है email includes all of the following basic elements email में element में से कौन कौन से elements रहते है ये आपको रहेगा ये multi choice रहेगा मतलब एक साथ आपको दो तीन option यहाँ पर check करने रहेंगे तो उसके लिए box भी रहेगा आगे check करने के लिए दोस्तों don't worry about that यहाँ पर पूछा गया क्या है email includes all of the following basic elements email में क्या-क्या रहता है और कौन सान नहीं रहता है तो email में header तो रहता है message भी रहता है signature भी रहता है तो bookmark email में नहीं रहता है header, message and signature यह option आपको यहाँ पर check करने होंगे तीनों भी option चेक करने होंगे objective तो आगे चलते रहेंगे दोस्तों लेकिन आप नए हो में channel पर तो आप एक बार यह भी याद रखिए कि यह channel है complete technology यानि computer tips and mobile tips के बहुत सारे videos already मैंने upload किये हैं अगर आपको बनना है computer में smart तो आपको यह channel को करना होगा subscribe और bell icon पे भी click करना हो जल्दी से subscribe और bell icon पे click करके रखिए ताकि आने वाले videos की notification आपको सबसे पहले मिलते रहेगी computer की नहीं नहीं चीज़े सीखते रहोगे मेरा यह आप से वादा है दोस्तों चलिए बढ़ते हैं अपने next question की तरफ अगला सवाल यह है programs that automatically start and operate as a part of your browser are called browser के अंदर browser चालू होते ही कोई program automatic start होते है उनको क्या बोला जाता है plugins बोला जाता है उनको क्या बोला जाता है plugins जो program browser के साथ होते ने window के साथ चालोते है उसे plugins बोलते हैं तो इसका answer याद रखना है next everyday you receive email messages from unknown senders what is the term for this type of security threat तो आपको रोज ने ने mails आ रहे है अलग अलग लोगों से जो के unknown users है जैसे कि advertising के mail आते हैं तो यह सारे mail चले जाते हैं spam के अंदर spam एक folder रहता है अपने Gmail में कभी कहे रहेंगे तो spam एक folder आपको मिलेगा उसके अंदर अगर चेक करेंगे तो सारे advertising के mail पड़े रहेंगे मतलब unknown लोगों से आई होए mails तो regularly अगर कोई आपको mail कर रहा है तो वो automatically spam में चले जाते है advertising से आने वाले ओके next question की तरब बढ़ते है अगर आपको क्या करना है एक computer दूसरे computer को connect करना है तो उसके लिए कौन से card की जरूत रहती है आपको network interface card की जरूत रहेगी अगर आपको दो computer एक दूसरे से connect करने तो दोनों में NIC रहना चीए network interface card बढ़ मैं आपको बता हूँ कि यार ये card इंस्टॉल करनी की आजकल जरूत नी motherboard में inbuilt NIC port रहता है उसको cable लगा के डिरेक्ली एक computer दूसरे computer में हम connect कर सकते है network interface card अलगसा लगवानी की जरूत नी अगर वो motherboard का खराब हो गया तो ही लगवाना पड़ता है आगे बढ़ते हैं in a micro computer system the central processing unit CPU और processor is contained on a single chip called dash dash microprocessor एक single chip में होता है उसे हम microprocessor बोलते processor बोलते CPU बोलते बहुत सारी अलगलग नाम है तो इसका जवाब simple है microprocessor जो की control करता है पूरे computer को याद रखो ये central processing unit भी होता है ये control करता है computer की सारी activities और इस single chip को microprocessor बोलते है जो की image आपको screen पे दिखाए दे रहा है अब आगे बढ़ते है microprocessor has two basic components इसमें से कौन से दो basic component रहते है control unit and arithmetic and logic unit ये दोनों आपको check करने रहेंगे या पे multiple choice question ही है तो आपको दो answer टिक करने रहेंगे वापे box आता है radio button नहीं आता है goal वाला या पे check box आता है चेक करना पड़ेगा आपको तो control unit and arithmetic logic unit ये microprocessor के दो basic component है ये याद रखना है next question की तरफ बढ़ते हैं तो उसमें है to listen songs from your computer you need to install dash type of card on your computer अब गाने सुनने हैं तो computer में कौन से card लगाने की जरूँते है sound card की जरूँते है लेकिन फिल से मैं आपको वही बताऊंगा कि motherboard की उपर sound card already inbuilt रहता है अलग साल लगाने की जरूँतन नहीं है you don't have to install all these things यार पहले से रहता है motherboard की उपर आजकल inbuilt पता नहीं MSI2 वालों ने ये question क्यों दिया है लेकिन इसका answer तो याद रोको आप sound card है दोस्तों अगले सवाल की तरह बढ़ेंगे और यहाँ पर अगला सवाल computers use the dash number system to store data and perform calculations वीडियो तो आगे चलते रहेगा दूस्तों लेकिन अब तक का वीडियो आपको अच्छा लगा है तो like बन पर क्लिक कीजिए जल्दी से कीजिए क्या ना computer में कौन से number system use के रहता है calculations perform करने के लिए binary of course मैंने आपको पहले बोला binary language रहती computer की so binary number system होता है data store और calculations करने के लिए computer के अंदर याद रखना है simply next a keyboard like caps lock that turns a features on or off is called a dash key keyboard की उपर ऐसे कुछ keys है जिससे on or off होता है दोनों भी तो ऐसे तीन keys है याद रखना है उन keys का भी नाम बता देता हूँ यहाँ पे caps lock, num lock and scroll lock यह 3 keys है और यह 3 keys on भी होती और भी होती जैसे caps lock on उप करेंगे तो capital small होता है number on off करेंगे तो number बंद हो जाता है number lock और scroll lock on off करेंगे तो scrolling on off होता है तो यहाँ पर उसको बिलते toggle keys क्या बिलते toggle जिस keys से on और off होता है ऐसे की को हम toggle की बोलते है तो याद रखना है, इस related एक सवाल ऐसा भी आता है control is a toggle key, यह false है control toggle की है ही नहीं है, caps lock, num lock and scroll lock, यह तीन ही toggle की है and you should remember this always we'll move to the next question now अगला सवाल यह है, in the most cases the word software interchangeable with word dash so software word को हम अलग भाशा में क्या बोलते हैं मतलब हमारी बाशा में बोला जाए तो हम program बोलते हैं यह program install करना है, वो program install करना है so software is also known as program this is the answer of this question so यह बहुत simple है, याद रखना है कि software को दूसरा क्या बोलते है program बोलते हैं, और क्या अगला सवाल है, graphic programs widely used in the graphic arts professional include so graphic programs किस में यूज़ ओता है desktop publication program में यूज़ ओता है graphic program करोल्डरा, photoshop और page maker, illustrator, indesign यह सारे swap to us जिस में आते हैं वो होता है desktop publishing programs यानि कि graphics program so clear? और मैं आपको यह भी बताओ कि अगर computer related tips and tricks सीखने हैं, जानने हैं तो मेरे एक website भी है दोस्तो learnmoreindia.in learnmoreindia website learnmoreindia.in description में उसकी link दिये, उसमें computer tips से डेर सारी चीज़े हैं, जो कि आपको जानना बहुत ज़री है computer में अलग लग चीज़ों की history है computer की history printer की history, USB की history ऐसी बहुत सरी histories भी है और आपको काफी मज़ा आएगा पढ़ने के लिए अगर आप interested हो तो जरूर एक बार learn more India ज्यादा सीखो India ये website को visit जरूर की जिएगा फिलाल तो अगले सवाल के और बढ़ते हैं which of the following is true about an internal hard disk internal hard disk के बारे में क्या true रहता है fixed amount of storage रहता है, variable amount storage रहता है, portable रहता है क्या रहता है, इसका answer fixed amount of storage है internal hard disk जो हमारी computer में रहती है उसमें data fixed amount of storage रहता है तो अब बढ़ते हैं next question की तरफ next question यह, the Unix is an open source operating system that is an alternative to Windows so Unix की ऐसे कोन से operating system है जो Windows के लिए alternative है, वो है Linux Linux एक Windows के लिए alternative operating system है जो कि हम कम use करते है, फिलाल यह हमारे लिए ज़ादा use नहीं होता है लेकिन जो hackers लोक रहते है, जो company की security maintain करते है वो Linux यूज़ करते है, server level पर Linux operating system यूज़ होता है यह OS है, जैसे Windows OS है हमारा Windows 7 है या Windows 10 है, मैं सेटी वाले तो 7 यूज़ कर रहे है वैसे Windows 10 आया है, मार्केट में नहीं है तो यह Windows के अलावा आपको यह Linux भी operating system मिलता है, मार्केट में उसे सीखने के लिए थोड़ा सा आपको time देना पड़ता है coding, इसमें इसमें थोड़ा से coding और थोड़ा सा professionally सीखना पड़े है यह एक IT सेक्टर का course है, जिसमें सीखने के लिए आपको थोड़ा सा coding भी आना चाहिए रहता है चलो अब next question कि दरब बढ़ते है dash telephones are specialized input and output devices for receiving and sending voice communication internet telephones, इसका answer है internet telephones, voice communication के लिए specialized device युज़ते है, sending and receive होता है internet के जरिए so internet telephones इसका answer है और अगला सवाल है the series of dots that form the image on the monitor are called monitor के पर dot मेंज images perform होते हैं, उसे हम क्या बोलते है pixels बोलते है, simple है monitor के उपर dot में image दिखते है, dot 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 करके so pixels रहते हैं, हम बोलते हैं, कितने megapixel का तुमारा camera भाई, यानि कि हर एक image megapixel में pixels में record होती है, तो monitor के उपर जो display होता है, वो भी pixels में होता है दोस्तों आगे बढ़ेंगे, dash is widely used for wireless headset, printer connections and handheld devices so bluetooth इसका answer है, और bluetooth एक widely used होता है wireless devices में, wireless headset में होता है printer connections भी आजकर bluetooth की जरी होते हैं, आपको mobile तो पता ही है, bluetooth से हम इदर उदर transfer करते हैं, data को, so bluetooth इसका answer है, और आगे का सवाल है और आगे का सवाल है all of the following are commonly used units of measurement to describe memory capacity except so नीचे दिये गए unit में से एक unit ऐसा है कि जो memory के लिए use नहीं करते है, बाकी सब करते है, megabyte होता है gigabyte होता है, terabyte होता है, लेकि nanobyte यह नहीं होता है, already उसे board दिया है मैंने, तो आप समझ गया होंगे इसका answer nanobyte, nanobyte यह memory count का unit है ही नहीं है memory इसमें count होती ही नहीं है आगे, dash is the transmission of electronic message of the internet, internet के उपर electronic message transfer करना यानि email करना दोस्तों, simple है, email यानि की electronic transmission, इसका answer email है, अब बढ़ेंगे, next question क्यों हो, most operating systems support the ability to switch between different application, this is called एक साथ हम दो चार application पे काम कर सकते हैं, उसे क्या बोलते हैं, multitasking कोलते हैं, जो कि हमने starting question देखा था, true or false का, right so multitasking, ability to switch between different applications at a time, okay so next question is, you want to carry 5GV data with you while traveling to the other city referring to this situation, you need to use dash to 5GV data, so अगर आपको 5GV data एक शहर से दूसरी शहर में लेके जाना है, ऐसे traveling करते समय, तो आप क्या use करोंके इसके लिए क्या use करोंके उन्होंने simple पूछा है, तो आप digital versatile disk use करोंके DVD, DVD digital versatile disk, CD, DVD पता रहेगा न, आपको, DVD 4.7GV data store होता है, लगबग 5GV होता है, तो इसलिए उन्होंने दिया है, next question की तरफ बढ़ते हैं, आज के लमबे से distance रहता है, उसे हम क्या बोलते है, dot pitch बोलते हैं, उसे हम लोग, so, जो pixels होता है, pixel लेने की, you know that image, क्यो पर dot dot form में image, तायर होती है, उसे हम pixel बोलते है, और दो pixel के विच का distance है, dot pitch, और अगला सवाल ही है, the most frequently used output device is the, हमेशा यूज़ करने वाला है output device, इसका मतलब होता है, monitor होता है, plotter जो नहीं होता है, plotter कभी cover output है, लेकिन कभी cover यूज़ करते है, mouse का सवाल ही दिया था, वो input है, scanner भी input है, so, इसका answer है, monitor, monitor एक हमेशा या frequently यूज़ करते हैं, और रोज ही use करते हैं, monitor नहीं तो यूज़ करोंगे, spreadsheet यूज़ करोंगे, spreadsheet याने Excel, Excel के अंदर ये सारी analysis, forecast, budget वगरा बनते हो, बहुत सारी formulas and functions रहते हैं, लेकिन मैं आपको बताओ कि Excel में बनना है smart, तो मेरा channel है learn more, ये तो complete channel है, जिसमें computer tips and mobile tips upload कर रहा हूँ है, लेकिन मेरा और एक channel है, जिसमें लगबग 3,000,000 से ज़्यादा subscriber है, जिसका नाम है learn more और उसमें Excel में smart बनने के लिए मैंने Excel के लगबग 300 से ज़्यादा वीडियो जए Excel की playlist है, basic से Excel आप सीख सकते हैं, कापी अच्छा response मुझे all or India, इंडिया से ही नहीं बाहर से भी, all or words से बोल सकता हूं, जो जो हिंदी वोर से वो अच्छे से देख रहे हैं हमारी channel, all or the word में से, so और बहुत अच्छा response भी आया है, Excel के कापी ज़्यादा वीडियो जए जिसमें आप Excel में definitely master बनोगे, यह advertise कर रहा था मैं, अब आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पर next question है, the hard disk, disk surface is scratched and some or all of the data is destroyed when there is a crash, तो इसका जवाब है head crash, जब head crash होता है, तो हमारा पूरा data loss होने के chances रहते हैं, hard disk के अंदर का data पूरा loss होका, अगर head crash होता है, तो यह simple चीज़ आप याद रखना है, इसका अंसर, head crash होता है, hard disk, disk और surface crash होता है, तो उसके बाद क्या होता है, data loss होने के chances रहते हैं, और वो कौन सा है, head crash, याद रखना है, इसका अंसर, और आगे बढ़ते हैं, Dash is specialized digital video cameras that captures images, ऐसा कौन सा digital video cameras जो images capture करता है, अपकोस webcam, webcam के जरीए हम लोग यहाँ पे images capture करते हैं, next question, Dash and Dash are the most widely used handheld computers, personal digital assistance and smartphone ये handheld computers है, most widely used handheld computers, handheld means mobile की तरह, handheld, हाथ में use करने वाले, Okay, ये आगे बढ़ते हैं, Dash is any data or instruction that are used by a computer, so computer input लेके ही instruction और data लेके ही उसके बाद use करता है उसे, right, so input is any data or instruction that used by computer, next question, the keyboard keys that have arrows on them are called, keyboard keys जिस पे arrow रहती है, आप सबको पता होनी चाहर, उसे navigation keys बोलते हैं, arrow key आपन डाउन left and right, That's the navigation keys, to navigate page up and down and left and right, next question, What input device can be used for marking a multiple choice test, multiple choice test के लिए marking read करने के लिए कौन सा device यूज होता है, optical mark recognition इसका answer है, और आपने देखा होगा, OMR इसे short में बोलेंगे, तो OMR, optical mark recognition, ये आपके scholarship के paper चेक करने के लिए होता है, OMR sheets, अगर आप लोगों में से किसी ने scholarship का paper दिया होगा, तो उसमें पता है आपको, अगर आपका पहला question का answer A है, तो A के आगे round करो, B है तो B के आगे round करो, C के इस website to watch or download video files, video files download करने के लिए और वीडियो देखने के लिए आप youtube.com use करें, जो क्या भी आप वही कर रहे है, youtube देख रहे हैं दोस्तों, तो इसका जवाब बिलकुल सही है, youtube.com, आगे बढ़ते हैं, the last part of the domain name following the dot is called header, it's false, header नहीं बोल सकते हैं, domain name के बाद जो होते हो, so ये practically started and operates as a part of browser, yes, plugins, ऐसे program होते हैं कि जो automatic start होते, browser का एक पाट ही होता है, browser के साथ ही हो start होते, तो true है, और next question, mailing list allows members to communicate by sending messages to a list address, जैसे Microsoft Word के अंदर लेटर है, mailing एक option रहता है, जिसके जरीए हम लोग क्या कर सकते हैं, बहुत सरे लोगों के साथ message communicate कर सकते हैं, अलग-अलग address जो हमने list में अड़ किये हैं, वो सब के लिए हम लेटर बना सकते हैं, तो mailing list याद रखना है, इसे true याद रखना है, B to C, C to C, business to customer, customer to customer and business to business are the types of e-commerce, simple जवाब है, इसका e-commerce का type होते हैं, ये तीन, next question, universal product code is read by what type of scanner, universal product read, कौन से scanner से read होते हैं, बार कोड रीडर से होते हैं, बार कोड रीडर तो आपने देखा हो का medical shop में होगे रहा, वो product के उपर जो code रहते हैं, वो read करता है, तुरंत bill ready हो जाता है, that's it, dash printer create irritating noise while printing, print करते समय, ये printer बहुत noise create करता है, irritating noise create करता है, उसको कौन प्रिंटर बोलते हैं, dot matrix printer, याद रखना है, ये बहुत irritated noise करता है, प्रिंट करते समय, अब यहाँ पे और भी प्रिंटर दी है, inkjet printer, inkjet printer क्या होता है, ink spread करता है paper क्यों पर, dash printer spreading ink on paper while printing, that is inkjet printer, laser printer, dash printer use laser technology while printing, laser printer, and thermal printer, thermal printer के बारे में बता हो, तो dash required heat sensitive paper, dash printer required heat sensitive paper, thermal printer, printer, ये printer के बारे में जानना बहुत जरूरी आपके लिए, तो इस तरह से ये total 50 objective में यहाँ पे cover कर लिए है, अब आपकी बारी इस objective को solve करना, तो चलिए, मैं आपको दिखाता हूँ, अगर इन objective को solve करना है, तो description में मैंने एक link दी है, MSIT, final exam, objective, regular questions, इस तरह से ओ लिंक आपक choose करना है, और check करना है, आपका answer यहाँ पे submit करके, जैसे आप submit करोगे, यहाँ पे लिखिया है, correct, आपने true किया तो, और false किया होता, तो क्या ता लिखिया, wrong, तो यह मैंने बनाया है, आपको practice करने के लिए, जो questions मैंने यहाँ पे दिए है, वो total 50 questions यहाँ पे है, तो यहाँ description में इसकी link दिए, वहाँ पे click कीजिए, और तुरंत इसका practice करके देखिये, कि आपके कितने बराबर आते, मतलब आपने video तो पुरा देखा होगा, लेकिन इसको solve करना तो पड़ेगा, आपको एक judge करना पड़ेगा, कि आपके कितने objective यहाँ पे याद रहे चुके है, तो यहाँ पे कुछ और editing करना बागी है इस website में, लेकिन फिलाल मैंने बहुत सरे blog upload कर दिये, जो कि आप पढ़ सकते Excel 2019 में क्या ने formula है, mouse की setting के बारे में जान सकते है, Windows 7 के बारे में जान सकते है, या फिर बहुत सरे computer की history and all है, अगर आप home पे click कर तो यहाँ पे, so you will get it, add home screen करना, या फिर आप computer में देख रहे हो, तो right click करके add page कीजिए, और यहाँ पे learn more करके इसे save कर दीजिए, जैसे यहाँ पे दिख रहे है, आपको यह website add हो चुकिए, तो ऐसे आप bookmark करके रखिए, आने आने वाले दोर में इसमें बहुत सरी computer tips रहेगी, जानने के लिए आ आपको computer में smart बनने के लिए, और mobile में भी smart बनने के लिए, उसकी भी tips में यहाँ पे upload करते जाओंगा, और अगर आप practical का भी videos देखना चाते हैं, तो video section में click कीजिए, और video section में click करने के बाद, यहाँ पे नीचे scroll करके, आपको मिलेगा, यहाँ पे MSIT का practical का video, यह एक video है, आप 50 marks कैसे आपको मिल सकते हैं, इसके बारे में पूरा बताया, practical objective दोनों भी यहाँ पे मैंने बताया, किस तरह से exam आती यह भी मैंने बताया, that's it for the day दोस्तों, आज के लिए दास इतना ही था, उमीद है आपको यह पसंद रहा होगा, like कीजिए दोस्तों के साथ, share और मुझे बता दीजिए, comment section में कि कैसा लगा आज का वडियो, exam होने के बाद, amacetic exam होने के बाद, मुझे जरूर लिखना comment section में कि आपको कितने marks मिले, मुझे इंतजार रहेगा आपके marks का, definitely आप अच्छा स्कोर करोगे, all the best for the exam, मिलूँगा अगले वडियो के अंदर, त पाइशा कितरा, बाइबाइ